वार्ड नंबर सात, नाला के निर्माण में नाला अभी तरह पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं हुआ कि नाला में से दरार छोड़ना शुरू। वहीं बारिश के कारण नाला में से दरार देना शुरू। वहीं मुखिया और वार्ड सदस्य की पोल नाला में दरार आने से खुल गई। आपको बता दें, तिलौथू प्रखंड के तिलौथू पश्चिम पंचायत के महाराजगंज के वार्ड नंबर सात में नाला का निर्माण कराया जा रहा था, जो नाला अभी पूर्ण रूप से बनकर तैयार नहीं हुआ कि नाला में से दरार छोड़ छोड़ना शुरू हो गया। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि नाला में दो नंबर ईंट के साथ साथ नाला में कम सीमेंट कर कर ढाला जा रहा था, जिसमें, जिससे नाला में दरार देना शुरू हो गया। आपको ऐसे बता दें कि वार्ड नंबर सात के वार्ड सदस्य पिंकी कुंवर और तिलौथू पश्चिम पंचायत के मुखिया श्रीमती अर्चना कुमारी पाटेश्वरी का इलाका है, जिसमें नाला के निर्माण में नाला में से दरार देना शुरू हुआ और ग्रामीणों में चर्चा का विषय बन गया। न्यू एरिया में सड़क पर जल जमाव होने से ग्रामीण और राहगीर परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि तिलौथू प्रखंड के तिलौथू पूर्वी पंचायत के न्यू एरिया में सड़क पर जल जमाव होने से राहगीर और ग्रामीण परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। नहीं तो इस पर जनप्रतिनिधि का ध्यान आकर्षित होता है और नहीं प्रशासन का। ऐसे आपको बता दें कि तिलौथू पूर्वी पंचायत के मुखिया मंजू देवी का ये इलाका है, जिसमें अभी तक सड़क पर जल जमाव के की स्थिति बना हुआ है और न ही सड़क को बनाया गया है। तिलौथू बाजार के सोनार गली को किया गया साफ सफाई, जिसमें लायंस क्लब के द्वारा साफ सफाई कराया जाता है। आपको बता दें कि तिलौथू प्रखंड के तिलौथू बाजार में सोनार गली में लायंस क्लब के द्वारा साफ सफाई कराया जाता है, जिसे तिलौथू को पूरे स्वच्छ और साफ सफाई बनाने का लायंस क्लब का पूरा उद्देश्य है। वहीं सामाजिक कार्यकर्ता सत्यानंद कुमार ने बताया कि लायंस क्लब दिन के विकसित क्लब बनते जा रही है, जो तिलौथू के सोनार गली में स्वच्छ साफ सफाई पर विशेष ध्यान देती है। आपको बता दें कि लायंस क्लब के द्वारा बहुत सारे कार्य किए गए, जिसमें एक साफ सफाई भी एक लायंस क्लब के कार्य में ही है, जो तिलौथू बाजार में हर गली में हर मोहल्ले में लायंस क्लब के द्वारा साफ सफाई कराया जाता है, जिसे साफ सफाई में छः कर्मी पूरे तिलौथू बाजार को साफ सफाई लायंस क्लब के माध्यम से होता है। वहीं दुकानदारों को भी कहा गया कि अपने आसपास कचरा का ढेर न लगने दें।
शिवसागर में स्कॉर्पियो पलटा, हताहत की सूचना नहीं हुआ। आपको बता दें कि तिलौथू प्रखंड के काली बीघा के रहने वाले विकास कुमार शिवसागर में उनका स्कॉर्पियो पलट गया और ड्राइवर समेत हताहत की सूचना नहीं हुआ। वहीं आप इस तस्वीर में देख सकते हैं, इस तस्वीर को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से स्कॉर्पियो जाकर खाई में गिरा, लेकिन ड्राइवर समेत कई लोग बच निकले। टुल्लू पंप का मोटर खराब होने से मंदिर के परिसर में साफ सफाई करने में श्रद्धालुओं का परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि तिलौथू प्रखंड के तिलौथू थाना क्षेत्र के अंतर्गत महाराजगंज के मां काली मंदिर में टुल्लू पंप के मोटर खराब होने से श्रद्धालुओं को मंदिर के परिसर में साफ सफाई करने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं आपको बता दें कि मंदिर परिसर के कमेटी के द्वारा इस टुल्लू पंप के मोटर पर ध्यान आकृष्ट नहीं हो रहा है। वहीं श्रद्धालुओं ने बताया कि महीनों, दो महीनों से टुल्लू पंप खराब है और श्रद्धालु आते हैं और मंदिर परिसर में साफ सफाई नहीं हो पाता है।